दोस्तो कभी न कभी आपके दिमाग में तो ये आया ही होगा दुनिया का सबसे फास्टेस जानवर तो चीता है और दौरने के लिए हम घोडे को जानते है तो अगर इन दोनों में टककर हो जाए तो कौन जीतेगा देखिए चीता का टौप स्पीट होता है 130 km पर आवर वहीं पे खोडे का टौप स्पीट होता है 85 km से 90 km पर आवर लेकिन चीता जब दौरना स्टार्ट करता है तब 10 से 12 सेकंड में वो अपने टौप स्पीट पर पहुंच जाता है लेकिन 20 सेकंड बाद ही उसको रुकना पड़ता है क्योंकि उसके body के structure के लिए उसका body बहुत गरम हो जाता है और अगर वो नहीं रुका तो body गरम हो जाने से वो मर भी सकता है लेकिन घोडा continuous 20 मिनिट तक अपने top speed पर दौर सकता है वो भी बिना किसी थकावट के तो चीता शिकार करने के लिए अपने top speed पर 20 सेकंड तक दौर सकता है और घोडा 20 से 25 मिनिट तक अपने top speed पर तो difference clear है और हाँ प्लीज लाइक, शेर, सपोर्ट और सब्सक्राइब थैंक्यू